हलो एंड वेलकम तो मैं चैनल टेकी जनल्स तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम आउनलाइन अपने आधार कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं तो इसे करने का स्टेप्स बहुत सिंपल सा है बस मेरे वीडियो को लास्ट तक देखें कोई जी स्टेप को मिशना करें और अच्छे से फॉलो करें आप असानी से अधार कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे तो चलिए हम लोग वीडियो स्टाट करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले अपना आप ब्राउजर ओपेन कर लीजिए अब यहाँ पर आपको सर्च करना है आधार इंटर करें यह देखिए आधार यू आईडी आई का ओफिशल साइट है इस पर क्लिक करें यह ओफिशल साइट खुल गया यहाँ पर देखिए यह माई आधार पर आपको जाना है और यह देखिए गेट आधार के निची यह अप्शेनल डाउनलोड आधार इस पर आप क्लिक करें यह आधार का विब साइट थोड़ा स्लो चलता है इसलिए आपको इस पर डाउनलोड करने में थोड़ा टाइंग लगेगा यह देखिए यह खुल गया पेज अब यहाँ पर आपको अगर अपना अधार नमबर पता है तो वो डाले या इंडॉर्मेंट आईडी डाले या वर्चुल आईडी जो भी आपके पास है वो डाले जैसे मेरे पास अधार नमबर है तो मैं अपना अधार नमबर डालता हूँ यह मैंने अपना अधार नमबर डाल दिया अब यहाँ पर देखिए आई वांटा मास्क अधार इस पर अगर आप टिक करते हैं तो यहाँ क्या होता है कि आपका जो अधार करड़ाएगा उसमें आपका अधार नमबर स्टार्टिंग के नमबर हीडेन रहेंगे मतलब स्टा सीथार नमबर शोेगे तो अगर आपको ऐसा मास्क अधार चाहिए तो आप इससले चाहिए और आप इस पर टिक करें और ऐसले चाहिए तॉ मुझै आप इससले तो मैं उससले टिक नहीं कर रहा हूं तो अब यहां पे हमें यह कैप्चा डालना है जो यहां पे लिखा हुआ है वह यहां टाइप कर देना है यह हो गया उसके बाद यहां पे आपको क्लिक करना है सेंड ओटीपी पे यह जो टीपी है आपके रजिस्टर्ड इमेल आईडी और फोन नंबर पे जाएगा यहां पे आपने इंटर किया सेंड ओटीपी अब आपके नंबर पे ओटीपी आया होगा आपको यहां पे टाइप करना है तो अब मैंने ओटीपी डाला यहां पे यहां पे एक क्विक सर्वे चोटा सा के दो यू नो दैट यू कन ओडर रिप्रिंट अफ अदार लेटर फ्रम याएडी वेबसाइट तो मुझी यह पता है यह कर देयां इन हाव मनी देज दिए रिप्रिंटेड अधार लेटर अफटर गेटिंग समस फ्रम तो शिक्स टू तेन देज में आजाता है तो यह मैं वेरिफायां डाउनलोड करता हूं तो यह देखिए मेरा अधार डाउनलोड हो रहा है यह देखिए कुछ इंस्ट्रक्शन है कि हमारा अधार जो डाउनलोड होगा वो एक पास्वर्ड प्रोटेक्टेड फाइल होगा तो उसे ओपन करने का तरीका है कि जैसे आपका यह एक्जांपल दे हुआ है जैसे इनका नाम है अनीश वाई कुमार और यह अफ बर्थ है 1989 तो इन्हें डालना है अपना स्टार्टिंग नाम का कैपिटल में फर्स्ट फोर लेटर उसके यह अफ बर्थ डालना है तो जैसे यह मेरा फाइल डाउनलोड हो गया मैं इसे उपन कर रहा हूं तो मुझे भी अपना पहला फर्स्ट फोर लेटर डालना है कैपिटल में और यह अर ऑफ बर्थ डालना है यह देखिए यह देखिए मेरा अधार खुल गया तो इनको सिंपल से स्टेप्स से अप अधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं तो इस तरीके साब अपना अधार कार्ड डाउनलोड करें और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और आप जिस भी टॉपिक से लिडियर चाहते हैं मैं वीडियो बनाओ उसे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं थैंक्यू झाल